हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Testbook सुपर कोचिंग में। अगर आप SSC MTS का एग्जाम देने वाले हैं और आपको ये नहीं पता कि एप्लीकेशन स्टेटस कब आता है, तो थोड़ा सा हम लोग आइडिया लेंगे इस सेशन में। छोटा सेशन रहेगा बट इंटरेस्टिंग रहेगा, आपको बहुत सारे इंसाइट्स मिलेंगे, चीज़ें पता चलेंगी कैसे कैसी चीज़ें होती हैं एमटीएस में या फिर SSC की एग्जामिनेशन में। दो चीज़ों पर डिस्कस करेंगे, एग्जाम कब होता है और कितने दिन पहले हमारा जो एप्लीकेशन स्टेटस आता है। बस सिंपल सी बात, बस इसके ऊपर ही हम लोग थोड़ा सा डेटा के ऊपर देखेंगे। देखो सीपीओ की बात करेंगे, सिलेक्शन पोस्ट एंड सीएचएसएल। देखो आप लोगों के सामने आप लोग देख पा रहे हो exam date selection sorry exam date application status किसका, सीपीओ का। Exam date application status selection post का, एग्जाम डेट एप्लीकेशन स्टेटस किसका, सीएचएसएल का। तो हम लोग अगर देख लें तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कि 10 दिन का गैप है, ठीक है, यहाँ पर 15 दिन के आसपास गैप देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो 10 दिन के आसपास गैप देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा आइडिया बाकी एग्जाम का मिल गया। अब एमटीएस के पिछले जो एग्जामिनेशन हुए हैं उनको जान लेते हैं एक बार। यस, uh, आगे चलते हैं दोस्तों। सॉरी, तो दोस्तों नोटिस आपके पास है। देखो हमारे पास एग्जाम डेट्स पहले ही आ जाती है, चाहे वो एमटीएस का चाहे वो कोई भी एग्जाम हो। अगर एग्जाम डेट आ गई तो हम लोग आइडिया लगा सकते हैं कितने दिन पहले एप्लीकेशन स्टेटस हमारा आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, एग्जाम डेट हमारा 30 सितंबर से 14 नवंबर तक है। पता है सभी बच्चों को कि भाई इस इन डेट्स में हमारा एग्जाम होने वाला है, किसी भी दिन आपका हो सकता है। मान के चलिए कि 30 को ही आपका एग्जाम है, ठीक है, उसके हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को आप लोग आगे ले जा सकते हैं। एंड एक और चीज़ दोस्तों, जो एप्लीकेशन स्टेटस होते हैं वो रीजन वाइज आते हैं। हमेशा ऐसा नहीं होगा कि एक बारी में सबका रिलीज़ हो गया, हो सकता है ठीक है आगे आने वाले टाइम में हो जाए, बट अभी क्या होता है रीजन वाइज आता है, तो उसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आ जाता है, एक दो दिन का गैप लगता है। और ये तो वो मेक श्योर करते हैं कि आपके एग्ज़ाम से कम से कम अच्छे दिन पहले, ताकि देखो ये जो हम लोग देख रहे हैं वही डेटा से हम लोगों का जो डेटा है उससे आइडिया लग जाएगा कि आपको टिकट्स बुक करनी हो, सिटी सिटी कौन सा है आपका, दूर हो गया तो आप लोग टिकट्स वगैरह करा पाएँ, ठीक है, अपनी बुकिंग वगैरह करा पाएँ रहने के लिए, तो इसलिए वो पहले ही दे देते हैं, ठीक है। आपको एप्लीकेशन स्टेटस और एडमिट कार्ड भी आपका साथ ही साथ आ भी जाता है। मतलब आपको देखो एडमिट कार्ड क्यों चाहिए, वो सिर्फ एडमिशन के लिए, बस आपको होता है ना कि कहाँ एग्ज़ाम है वो अगर पता चल जाए तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन अकॉर्डिंगली कर सकते हैं, चाहे वो ट्रैवलिंग हो, चाहे वो अपने कंटेंट की हो, तैयारी जो कह सकते हैं कि क्वेश्चंस की हो। चलो तो दोस्तों अगर मैं 2023 की बात करता हूँ तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर जो एग्जाम डेट है वो सितंबर में शेड्यूल हुआ था और जो इसका नोटिफिकेशन आया था वो तीस छः दो हज़ार तेईस को आया था, ठीक है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, तो हमारा जो एग्जाम हुआ था वो एक्चुअली जो हुआ था एग्जाम एक नौ दो हज़ार तेईस से चौदह नौ दो हज़ार तेईस तक चला था। ये हमारी टेंटेटिव आंसर आंसर की का स्क्रीनशॉट है। और चलो आंसर की के बारे में भी जान लेते हैं कि आंसर की कब आई थी। ये जो 2023 का एग्जाम हुआ था इसमें आंसर की हमारी सत्रह नौ दो हज़ार तेईस में आ गई थी, मतलब कि तीन से चार दिन के अंदर अंदर हमारी आंसर की आ गई थी, एग्जाम खत्म जैसी हुआ था, ठीक है। अब आगे अगर चलते हैं दोस्तों, हाँ तो आगे अगर चलते हैं, देखो तो ये जो हमारा एग्जाम हुआ था दोस्तों, इसका जो हमको देखने को मिला था एप्लीकेशन स्टेटस, जो हम लोगों ने सिनेरियो देखा ना पीछे, बस वही है। देखो एक नौ को आपका क्या हो रहा है, एक नौ को आपका क्या हो रहा है, एग्जाम हो रहा है, और अठारह अगस्त के आसपास आपको, ठीक है, अठारह अगस्त के आसपास, देखिए मैंने ये स्लैश का साइन लगाया है, डेट माइट वेरी, ठीक है, बट मैंने कोशिश की है कि शायद जो भी हमारी डेट्स है वो एग्जैक्ट है, ठीक है, बट कुछ अगर होगा तो एक दो दिन का आगे पीछे होगा, ज़्यादा नहीं होगा। तो अठारह अगस्त को मेरी एप्लीकेशन स्टेटस आया था और हमारी जो एग्ज़ाम था एक, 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 मतलब कि एक सितंबर से था। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो बीस दिन का गैप आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो सॉरी दस दिन का गैप देखने को मिल रहा है ना, हम्म, दस से बारह दिन का गैप देखने को मिल रहा है, जो कि इतना ही हम लोग लेकर चल रहे हैं, दस से पंद्रह अभी तक हम लोगों ने देखा था, तो इतना तो लेकर चलेंगे, ठीक है। आपको इससे पहले एग्जाम से पहले, ठीक है, चौदह को आपका एग्जाम है, तो उससे दस से पंद्रह दिन से पहले आपको एक्टिव रह लेना है, रह, रह लेना है वेबसाइट के ऊपर, चेक करते रहना है कि कब आपका एडमिट कार्ड या फिर एप्लीकेशन स्टेटस आ जाए, बाकी रीजन वाइज आएगा। अब दोस्तों तैयारी अगर आप कर रहे हो ना, तो इस टाइम पे अगर आप थोड़ा सा और अपने आप को पुश करते हो, जैसे कह सकते हैं ना कि और कुछ चीज़ें नई नई सीख सकते हो, रिवीजन कर सकते हो अच्छे तरीके से, तो बहुत बढ़िया चीज़ है। और अगर आपको 190 के आसपास कुछ मिल जाए, जैसे प्रैक्टिस के लिए ई बुक्स मिल जाए, मॉक टेस्ट मिल जाए, आपको वीडियो सेशन मिल जाए, सिर्फ और सिर्फ 190 मिल रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ 190 में, क्योंकि हम लोगों ने क्रैश कोर्स लाया है जिसमें होता है ना कि हम लोग थोड़ा सा और अच्छा अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं, रिवीजन, ठीक है, और अच्छा हो जाएगा। तो उसके बारे में आपको एक बार बता देता हूँ कि क्या है उसके बेनिफिट्स, ठीक है। आ, हाँ, तो तो दोस्तों ये हमारा क्रैश कोर्स, मैं सुपर कोचिंग, देखो Testbook का वेबसाइट है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। SSC के सेक्शन को खोलेंगे, SSC MTS आपको दिख गया, and yes we have crash course, ठीक है, जहाँ पर आपके सारे सब्जेक्ट्स का रिवीजन होगा बहुत अच्छे तरीके से, पोल्स का यूज़ होगा, जो भी बच्चे यहाँ पर आते हैं पोल्स में रिस्पॉन्स देते हैं ताकि हम लोग ये जान पाए कि हम लोग कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को ये वाला अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। ओवरऑल ऑल ओवर इंडिया से बच्चे आते हैं तो आपको भी लेवल पता चलेगा कि किस आ, किस कहाँ वह स्टैंड कर रहे हैं और कहाँ तक हमको जाना है, ठीक है, और कैसे हम लोग किससे कम्पीट कर रहे हैं और कैसे हम लोग और अच्छा कर सकते हैं। हर एक चीज़ यहाँ पर आपको मिलती है। और प्राइसिंग की तरफ ही ले जाता हूँ डायरेक्टली आपको, आपको बेनिफिट्स तो पता ही है सारे के सारे। देखो 219 लिखा हुआ है, इस पर अगर आप कूपन कोड लगा देंगे ना, कूपन कोड क्या है, Nitish, N I T I S H, N I T I S H, अगर इसको लगा दोगे ना तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 197 में सिर्फ और सिर्फ। तो जाके एक बार जरूर से एक्सप्लोर करिए, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। ऑल द बेस्ट गाइस, इस बार एग्जाम निकालना ही निकालना है, अच्छे से पढ़िए और 10 से 12 दिन पहले आपको एक्टिव हो जाना है अपने वेबसाइट के ऊपर ताकि एप्लीकेशन स्टेटस जान पाए। Bye bye guys.